Hi dear my lovely viewers, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great और मैं भी ठीक हूँ। सो गाइस, आज मैं आ गई हूँ चायल। यहाँ पे एक बहुत ही पॉपुलर प्रॉपर्टी है Tarika Resort करके। तो मुझे लगा कि मुझे अपने you know family के लिए उसे एक्सप्लोर करना चाहिए। तो चलिए गाइस एक्सप्लोर करते हैं Tarika Resort।
तो फ्रेंड अब हम पहुँचने वाले हैं Tarika Resort। तो यहाँ देखिए आपको दो वे दिखाई दे रहा है, जो राइट साइड है आपको उस तरफ टर्न करना और नीचे की साइड जो आपका लेफ्ट है वहाँ पर काली का टिब्बा चायल का सबसे फेमस temple है। तो अधिकतर लोग इस मंदिर में जाते हैं जब भी चायल आते हैं, बट अभी हम जा रहे हैं Tarika Resort। तो Tarika Resort के लिए आपने राइट साइड चूज करना और थोड़ी ही सी दूरी पर पहुँच जाएँगे हम Tarika Resort, one of the finest resort in Chail। तो ये देखिए एरो भी आ गया है तारिका जंगल रिजॉर्ट। तो अब ये देखिए हमने ऊपर की साइड मीन्स राइट साइड अपनी जो अपनी गाड़ी को हमने टर्न कर लिया है और हम फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं Tarika Resort। ये देखिए चायल का one of the finest property. ये देखिए चारों तरफ आपको दिखाई दे रहा है कि पेड़ ही पेड़ है और ब्यूटी देखिए nature, as, as you all know मैं हमेशा अपनी वीडियोस में कहती है naturelovers के लिए ही ज़्यादातर मेरी जो वीडियोस होती है वो होती है। सब मुझे कहते थे कि मैम आप कसौली की वीडियोस ज़्यादा बनाती हो, तो आज देखिए आप लोगों के लिए चायल आ गई हूँ और एकदम वंडरफुल प्रॉपर्टी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। ये देखिए चारों तरफ देखिए इसके ट्रीज है और आते ही आपका ना मन एकदम खुश होने वाला है, एकदम पीसफुल है। और जब आप हम इसे एक्सप्लोर करेंगे ना अंदर से तो वाओ गाइज वाओ, क्योंकि मैंने पहले भी विजिट किया था बट प्रॉपर्टी मैं प्रॉपर्टी को शूट नहीं कर पाई थी, व्लॉग नहीं मैंने बनाया था, जस्ट विजिट के लिए आई थी। तो मैं ट्रैवल एजेंट थी, खैर अभी भी ट्रैवल एजेंट हूँ। तो ये देखिए अभी तो आप जस्ट आनंद लीजिए बाहर का। ये देखिए बाहर ही कितना अच्छा सा आपको फील होने वाला है। ये देखिए ट्रीज, चारों तरफ ट्रीज है गाइस, मतलब कि फ्रेश एयर, एयर आपको एकदम फ्रेश आने वाली है। और अब हम लोगों ने ये देखिए आ, पार्क इधर ही करनी है और हम पहुंच गए। सामने जो आपको गुंबद टाइप दिखाई रहा, दिखाई दे रहा है ना, ये है यहाँ का रिसेप्शन। तो रिसेप्शन ही देखिए कितना ब्यूटीफुल है गाइस, एकदम यूनिक है।
तो फाइनली फ्रेंड मैं पहुंच गई हूँ Tarika Resort। और ये जो प्रॉपर्टी है ना रियली आते ही मतलब कि ऐसा एक पीसफुल और बहुत ही अच्छा सा यूनिक फील हो रहा है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल प्रॉपर्टी है। अभी बाहर ही देखिए मैं रिसेप्शन पर खड़ी हूँ, तो रिसेप्शन देखिए। वाह, चलिए अब मैं आपको पूरी प्रॉपर्टी एक्सप्लोर करवाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये गुंबद टाइप जो बना है ये है यहाँ की रिसेप्शन और बहुत ही यूनिक है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। और इसके चारों तरफ तो आपने जैसे देख ही लिया है कि चारों तरफ पेड़ ही पेड़ है, ग्रीनरी है, lush green सराउंडिंग। और आप रिसेप्शन के साथ ही अपनी जो गाड़ी वगैरह पार्क कर सकते हैं। ये देखिए हमने भी अपनी गाड़ी यहाँ पार्क कर ली है। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं अंदर से।
ये देखिए गाइस मैं घूम रही हूँ यहाँ पर ब्यूटीफुल वादियों में। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल है।
बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। अब मैं आपके लिए पूरा एक्सप्लोर करूँगी। तो चलिए, और एक और चीज़ बताती हूँ मैं, ये देखिए यहाँ पर अगर किसी की नीज़ वगैरह में प्रॉब्लम है तो यहाँ पर कार्ड भी है, इसके थ्रू भी जा सकते हैं अगर किसी को नीज़ की प्रॉब्लम आएगी। ये देखिए कितने अच्छे स्क्रिप्चर्स है।
सबसे पहले ना हम लोग एक्सप्लोर करने जा रहे हैं यहाँ का रेस्टोरेंट। तो चलिए सबसे पहले एक्सप्लोर करते हैं यहाँ का रेस्टोरेंट, क्योंकि अभी बज चुके हैं वन थर्टी और हमें भूख भी लग रही है। तो हमने सोचा चलिए पहले कुछ खाना खा लिया जाए, उसके बाद हम लोग और जैसे यहाँ के रूम्स वगैरह है उसको एक्सप्लोर करेंगे। तो आप देखिए कितनी ब्यूटीफुल है। यहाँ देखिए, मैं मैंने बोला ना आपको, ये जो होटल है ना पूरा का पूरा ये जो रिजॉर्ट है lush green सराउंडिंग से घिरा हुआ है। और आपको चारों तो ये देखिए जो नीचे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर वेडिंग वगैरह होती है, हल्दी सेरामनी वगैरह कर सकते हैं। कितना वाइड एरिया है और पेड़ों से तो देखिए चारों तरफ से घिरा हुआ है और बहुत ही सुंदर लग रहा है सारा। और ये देखिए यहाँ पर भी एक कॉटेज है, देखिए आपको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज। और आज एक्चुअली यहाँ पर कॉर्पोरेट ग्रुप्स था, तो अभी हम फटाफट से शूट कर रहे हैं बिकॉज़ अब वो लोग अगर आ जाएंगे, उनका आई थिंक तीन बजे आना है उन्होंने, इसलिए हम जल्दी से सोच रहे हैं कि इसको फटाक से एक्सप्लोर कर ले जितने रूम हम कर पाएंगे। वैसे अभी नहीं है अभी क्योंकि उन्होंने नहीं लिए बुकिंग, क्योंकि कॉर्पोरेट ग्रुप ने आना है, यहाँ पर सारे पैक्ड है रूम्स। और तब तक जब तक कोई नहीं आता है तब तक हम रूम एक्सप्लोर कर लेंगे। बट फ़िलहाल अभी तो हम रेस्टोरेंट की तरफ जा रहे हैं, तब तक आप आनंद लीजिए। और आपको पता है ये क्या सामने दिखाई दे रही है, ग्लास कॉटेजेस है। यहाँ पर तीन ग्लास कॉटेजेस है, एक अभी ऑपरेशनल है, अभी नहीं हुई है। और ये देखिए हम पहुँच गए हैं रेस्टोरेंट। ये देखिए आउटर एरिया, यहाँ पे अपना हाई टी वगैरह आप इंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अभी हमें तो जाना है अंदर। सबसे पहले हमें करनी है पेट पूजा, उसके बाद काम दूजा, उसके बाद ही हमारे अंदर एनर्जी आएगी और हम आगे का करेंगे। ये देखिए सामने से कार्ट जा रही है वही। तो अभी तो यहाँ के ही वर्कर हैं जो यहाँ पर काम करते हैं। ये देखिए, तो चलिए ये करते हैं एक्सप्लोर अंदर से इसका रेस्टोरेंट। और ये देखिए रेस्टोरेंट आपको खाली खाली लग रहा है ना, पर ये खाली इसलिए है क्योंकि आपको मैंने बताया है कि यहाँ तीन चार बजे के एक ग्रुप आ रहा है और ग्रुप लगेगा। तो ये देखिए यहाँ का रेस्टोरेंट, और यहाँ पर हाई टी वगैरह भी लगती है। आपने इसे साइड में देखा है इसके, ये देखिए buffet and all, buffet system होता है यहाँ पर अपने मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में। बाकी आप एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे दिखाई तो आपको दे ही रहा है कि चेयर्स एंड ऑल। ये देखिए काफ़ी वाइड और काफ़ी बड़ा है, और ये बाहर का एरिया है, आउटर एरिया, यहाँ से आप एग्जिट कर सकते हैं। ये देखिए।
तो फ्रेंड अब मैं आ गई हूँ रेस्टोरेंट में, तो फूड तो टेस्ट करना बनता ही है ना। तो चलिए,
देखिए फ्रेंड, फ़ूड देखने में ही कितना लजीज लग रहा है और खाने में भी उतना ही लजीज है जितना कि ये देखने में लग रहा है। सैलेड, पनीर की सब्जी एंड चपातीस। तो ये था यहाँ का रेस्टोरेंट। और एक और बात गाइज, रेस्टोरेंट के साथ ही आपको जो इसके अंदर अंदर की तरफ बस आपको मिलेगा इसका बार बार और रेस्टोरेंट साथ में ही है, साथ में डिस्कोथेक भी है अंदर, बट अभी वो काफ़ी वहाँ पर डार्क है इसलिए मैं आपको एक्सप्लोर नहीं करवाऊंगी। एक और बात गाइज, अगर आप यहाँ पर आते हैं तो लिक्कर आपको यहीं से लेनी पड़ेगी, बाहर की अलाउड नहीं होती है। तो ये देखिए कितना सॉलिड है, बैठने के लिए आप बैठिए और यहाँ पर इंजॉय कीजिए अपना लिक्कर। फ्रेंड अभी हमने एक्सप्लोर किया है यहाँ का रेस्टोरेंट एरिया, बार एरिया और डिस्कोथेक। डिस्कोथेक भी हम गए थे लेकिन वो ना काफ़ी अंधेरा था, तो लाइट्स तो आपको तभी होगी ना जब उसके अंदर light and lightning and all होगी, वो होता है नाइट में। तो चलिए अब हमने अब हम जो एक्सप्लोर कर रहे हैं ये है यहाँ का बेसिक जो रूम्स होते हैं, ये बिल्कुल आपके रिसेप्शन एरिया के पास है और ये है एटीन रूम्स है यहाँ पर। जो बेसिक जो आपके रूम्स है वो एटीन है। तो ये देखिए काफ़ी वाइड है, काफ़ी जो बेसिक कैटेगरी है वही देखिए कितनी ब्यूटीफुल है, काफ़ी बड़ी है। और चलिए आपको बाहर से दिखाती हूँ इसकी बालकनी किस तरह से और बालकनी व्यू कैसा आ रहा है बाहर से। तो चलिए इसका हम बालकनी व्यू देखते हैं। ये देखिए जरा इसे ओपन करते हैं डोर को और बाहर से एक्सप्लोर करते हैं इसके व्यू। और व्यू देखिए यहाँ पर आप बैठकर अपना न्यूज़पेपर या कुछ भी इंजॉय कर सकते हैं, ब्यूटी इंजॉय कीजिए। और ये देखिए फॉरेस्ट एरिया का व्यू आ रहा है, काफ़ी बड़ी बालकनी है यहाँ की, जो कि बेसिक रूम्स है, ये एटीन रूम्स है यहाँ पर। और आप आराम से अपनी टीवी इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए ये था यहाँ की बेसिक कैटेगरी। और ये नीचे वाले जो इन, और ये इन्होंने स्टेजेस रखी है, ऐसे फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, और जो रेस्टोरेंट का नाम भी इन्होंने महफिल करके रखा है। तो चलिए आ, ये देखिए ये तो है, ये पूरा बेसिक और रूम इसका ये वॉशरूम देखिए, वॉशरूम काफ़ी बड़ा है और साफ़ सुथरा है, कोई ऐसे आपको स्टिंकिंग नहीं आएगी, खुशबू ही आएगी यहाँ पर। और चलिए, और ये देखिए कबर्ड, ये देखिए बिल्कुल आप इसके अंदर कुछ पिलो वगैरह रखे गए हैं। और ये देखिए बाहर की तरफ निकलते हैं अब हम। ये देखिए ये सारे यहाँ पर एटीन रूम्स मिलेंगे आपको, ये सारे बेसिक कैटेगरीज मिलेगी यहाँ पर आपको। रिसेप्शन एरिया के साथ ही था हमारी बेसिक कैटेगरी। और नीचे की तरफ अब हम जाएंगे तो अब हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस हॉल। यहाँ पर तीन कॉन्फ्रेंस हॉल है। तो ये देखिए ये पहले वाला है जिसमें ज़्यादा गैदरिंग होती है, I think 150 PACS आराम से आ जाते हैं। ये देखिए ये इसका आउटर एरिया है, काफ़ी वाइड है, यहाँ भी आप स्नैक्स या हाई टी वगैरह एंजॉय कर सकते हैं।
चलिए अब हम एक्सप्लोर करते हैं यहाँ का कॉन्फ्रेंस हॉल। चलिए आइए। यहाँ पर कितनी की गैदरिंग हो जाती है?
यहाँ पे वन हंड्रेड से एक सौ पचास।
अच्छा, मतलब 150 तक आराम से यहाँ पर गैदरिंग हो जाती है। तो ये देखिए कॉन्फ्रेंस हॉल। तो हाई टी वगैरह के लिए आप सेटअप यहाँ भी लगता है और डीजे वगैरह अगर आपने इंजॉय करना है तो ये देखिए इधर आप इंजॉय कर सकते हो।
तो कॉन्फ्रेंस हॉल के बाद अब हम आ गए हैं आके गेमिंग जोन में, जहाँ पर आप गेम्स वगैरह कर खेल सकते हो। ये देखिए, यहाँ पर आप इंजॉय कर सकते हैं सारे अपने गेम्स इंडोर गेम्स। और ये देखिए, और यहाँ पर ये देखिए, ये सारे गेम्स के जितने भी इक्विपमेंट हैं आपके इन इंडोर के सारे इक्विपमेंट्स रखे गए हैं। तो लाइब्रेरी भी है यहाँ पर। ये देखिए, आप अगर आप शौक शौक रखते हैं पढ़ने का, if you are fond of reading books, तो आप यहाँ आकर इंजॉय कर सकते हैं और गेम्स भी खेल सकते हैं। और यहाँ पर कुछ कोविड के रूल्स लिखे गए हैं। और देखिए काफ़ी बड़ा है और स्पेशियस है यहाँ का जो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ है वो काफ़ी बड़ी है। ये देखिए सारी इंडोर एक्टिविटीज़ आपके सामने है यहाँ पर और आप यहाँ पर इंजॉय कर सकते हैं अपनी इंडोर एक्टिविटीज़। टीवी भी लगा है अगर आप टीवी भी देखना चाहते हो। बाकी ये देख लीजिए इंडोर एक्टिविटीज़ के लिए आपके पास सब कुछ है यहाँ पर। लाइब्रेरीज भी है पढ़ने के लिए।
तो यहाँ पर गाइस टू कॉन्फ्रेंस हॉल्स है। तो अभी हमने नीचे देखा था जिसमें जो गैदरिंग है वो 150 तक हो जाती थी। और ये वाला ये थोड़ा छोटा है जिसमें कि 65 तक आपकी गैदरिंग हो जाती है। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं अंदर से। लाइट्स नहीं है? चलिए अब इस कॉन्फ्रेंस हॉल से हमें क्या व्यू आता है। वैसे व्यू तो यहाँ पर आपको चारों तरफ़ मिलेगा, ये देखिए। और नीचे देखिए रेस्टोरेंट।
और फ्रेंड ये है महफिल। यहाँ पर थर्ड जो कॉन्फ्रेंस हॉल है, तीसरा ये होता है फैमिली के लिए है। यहाँ पर फैमिली पार्टीज़ वगैरह कर सकती है, बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट कर सकती हैं। तो और ये देखिए यहाँ बफे वगैरह लगता है। ये तीसरा हॉल है यहाँ पर। और मैं इसको आपको मैं दिखाती हूँ इसका जो बाहर का व्यू है। तो ये देखिए अमेजिंग व्यू, बाहर से देखिए कितना अच्छा माउंटेन वगैरह दिखाई दे रहे हैं और वैली व्यू आ रहा है। और ये है कुछ इस तरह से। और नीचे देखिए रेस्टोरेंट, ये सबसे टॉप टॉप में है। तो इसका जो व्यू है वो आपको टॉप मोस्ट ही आने वाला है। अमेजिंग, देखिए गाइस किस तरह से आपको माउंटेन एंड ऑल दिखाई दे रहा है। पूरा आपको पूरा यहीं से ही पूरा रिजॉर्ट दिखाई देगा। और भाई व्यू तो अमेजिंग व्यू है, अमेजिंग जिसे कहते हैं ना, वाओ। ये देखिए इसका है टेरेस। यहाँ पर आप बॉन फायर वगैरह और छोटी मोटी पार्टीज कर सकते हैं इसके बाहर।
जा रहे हैं वो है spa. Okay spa with indoor swimming pool है।
तो देखिए अब हम पहुँच गए स्पा और यहाँ पे ख़ास बात यह है कि spa with indoor swimming pool है। तो ये देखिए यहाँ पर रखा गया है यहाँ का कि कितने प्राइजेज़ हैं यहाँ पे। टू थाउजेंड से स्टार्ट है स्पा। ये देखिए प्राइजेस के सारा लिखा गया है कि कहाँ क्या क्या आप करवाओगे तो आपको कितना यहाँ पर पे करना होगा। ये देखिए ऑयल्स एंड ऑल सब रखे गए हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर स्पा होता है आपको, इसी तरह के यहाँ पे टू बने हुए हैं। तो ये देखिए यहाँ spa with indoor swimming pool, ये देखिए कितना बड़ा यहाँ पर स्विमिंग पूल है। वाओ ग्रेट, फील लाइक कि अभी यहाँ पर स्विमिंग स्टार्ट कर दूँ क्योंकि गर्मी लग रही है। चलिए ये देखिए, now we are going to explore glass cottages. तो चलिए अंदर से एक्सप्लोर करते हैं ग्लास कॉटेजेस। कॉटेज वैसे तीन कॉटेज कॉटेजेस हैं यहाँ पर। तो ये देखिए अंदर से कुछ इस तरह से, देखिए सोफा एंड और व्यू देखिए ग्लास से कितना अच्छा व्यू आ रहा है। ऐसे लग रहा है बादल हमारे साथ ही है। वाओ अमेजिंग गाइस, सर्दियों के लिए तो ना ये एकदम हेवन है यहाँ पर। और यहाँ पर अगर आपको गर्मी लगेगी तो एसीज एंड ऑल सब कुछ है इसके अंदर। और ये देखिए यहाँ बेडिंग एंड ऑल कितनी अच्छे से की गई है और काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। मेरा मन कर रहा है कि आज मैं यहीं पे स्टे कर लूँ ग्लास कॉटेजेस के अंदर। तो आपको तो यहाँ आना चाहिए इसे एक्सपीरियंस करने के लिए ग्लास कॉटेजेस को। और ये है कुछ वॉशरूम अंदर से, वंडरफुल नाइस, you know एक समथिंग यूनिक टाइप है ये यहाँ की ग्लास कॉटेजेस। ये है वॉशरूम, आपको टीवी सारी एमिनिटीज़ यहाँ मिलेगी इस ग्लास कॉटेजेस में। ब्यूटीफुल व्यू।
ये देखिए यहाँ पे थ्री ग्लास कॉटेजेस हैं। अभी मैंने एक एक्सप्लोर कर दी, सेम ही है ये। और ये देखिए चारों तरफ आपको गार्डन मिलेगा और व्यू देखिए, what a view, feel like a heaven. तो अब जो हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं वो लग्जरी माउंटेन व्यू। तो इस यहाँ से अगर आप व्यू देखोगे ना तो आपको ऑसम आने वाला है। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं लग्जरी माउंटेन व्यू। कम गाइस फॉलो मी। तो ये है लग्जरी माउंटेन व्यू रूम। आप ही लो स्लोली स्लोली। तो चलिए वॉशरूम भी लग्जरी माउंटेन व्यू के हम लोग एक्सप्लोर करते हैं। तो ये देखिए वॉशरूम, और जो वॉशरूम है देखिए गाइस बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। और ये है हमारे लग्जरी माउंटेन रूम्स।
बड़ी जल्दी इंफॉर्मेशन पास
तो जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो है हमारे वुड स्टॉक। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं वुड स्टॉक। जो वुड स्टॉक है ये टोटल जो रूम है ये फाइव रूम्स है। नाइस।
उधर बालकनी है।
और ये देखिए जन्नत में आ गए हैं। कितना देखिए व्यू कुछ इस तरह से वाओ lush green सराउंडिंग। तो फ्रेंड ये थी beautiful property Tarika resort and spa. I hope friend आपको ये प्रॉपर्टी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर बनता है मेरी वीडियो को। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चाहते हैं सारी नोटिफिकेशन जो भी मैं वीडियो डालती हूँ सबसे पहले आप तक पहुँचे तो यहाँ पर आपको एक बेल आइकन दिखाई दे रहा होगा, तो उस आइकन को हिट करना ना भूलिएगा। गाइस जल्दी मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।